नमस्कार दोस्तो पावर ट्रेक ट्रेक्टर या किसी भी ट्रेक्टर को कौन से गीर में चलाना चाहिए जैसे यह 50 HP का ट्रेक्टर है तो कल्टिवेटर है, हेरो है, लेवलर है, डिस्क प्लॉग है, स्वागा है, सब के लिए दोस्तों कपनी एक स्पेसिफिक गीर रिकमेंड क पर जो पावर टेक ट्रेक्टर आते हैं, उनमें एक इस्टिगर दे रखाए, इस इस्टिगर में आप देख सकते हैं, दोस्तों, L1, L2, L3, L4 ये गीर है, H1, H2, H3, H4 ये भी गीर है, अब पहले आपको दोस्तों, गीर को पढ़ना आना चाहिए, तो दोस्तों, यहाँ प L1, L2, L3, L4 ये बात समझ गया है, तो यहाँ पर L1, L2, L3 जो लिखावा है, इसका मिनिंग आपको समझ आ गया, अब इसका मतलब भी समझ लेते हैं, H1, H2, H3, H4, तो दोस्तों, छोटे गीर को हम नीचे की और कर देते हैं, यानि H की और कर देते हैं, अब जैसे में गीर को समझते हैं, इसमें तीन पोजिशन दे रखी होती है, एक जैसे आप गीर छोड़ते हैं, तो अपने आप आकर रुख जाता है, ये बीच की पोजिशन है, देखे जब गीर नूटल होता है, तो आप जानते हैं, दोस्तों, दोनों साइड मूव करेगा, जैसे गीर लग ज सबसे इस साइड ले आओ, नीचे दबा दो एक नमबर, उपर दबा दो आपका रिवर्स, फिर जैसे हम नूटल करते हैं, तो बीच में आ जाता है, अब हमें तीन और चार लगाना है, तो कहां लिखे हो हैं, सबसे इस साइड है, तो गीर को सबसे इस साइड ले जाओ, अब देखे दोस्तों, यह बात समझाने के बाद हम जैसे बात कर लेते हैं, हमें अपना रोटावेटर में टेक्टर चलाना है, किसमें? रोटावेटर में, तो क्या करेंगे? कौन सा गीर लगाएंगे? L1 या L2, ठीक है? L2 कैसे लगेगा? इसको उपर कर देंगे L की और औ अपना दो नमबर लगाएंगे, L2, ठीक है? अब जैसे मुझे MB प्लाव चलाना है, तो कौन से में चलाना है? L3, तो L3 कैसे लगेगा? अपने छोटे गीर को हमने L के और कर रखाया और इसमें 3 नमबर लगा दिया, तो यह L3 हो जाएगा, ठीक है? ऐसे ही L4, H1, मैं हम कौ इल्टिवेटर लेवलर हेरो, H1 भी लगा सकते है, L4 भी लगा सकते है, और सिड्रील और स्वागम H2, इसी तवे के होलेज जैसे ट्रोली इत्यादी खींत रहे हैं, तो H3 और H4 गियर कामे लेंगे, तो इस प्रकार से अभी हमने हैं, दोस्तों, जो 50 HP रेंज के ट्रेक्ट